हेलो फ्रेंड्स, आप सबके मोबाइल में ये डायलर बटन ज़रूर होगा और ये डायलर बटन होगा तो आप इस डायलर बटन से कॉल जो है, नंबर जो है लगा के करते हुएगा। और ये डायलर जो दिख रहा है ना, ये आपको अपने फ़ोन में बिल्कुल जो है ऐसा ही दिखेगा। इसके अलावा आपको कोई भी चेंजिंग जो है नहीं दिखेगा। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको इस डायलर में फ़ोटो लगाना बताऊंगा, जिसको देख के आप भी चौंक जाइएगा और आप भी सोचिएगा कि काश यार ये ट्रिक के बारे में पहले से पता होता। तो अभी भी देर नहीं हुआ है, अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हैं ना तो आप भी अपने फ़ोन के डायलर बटन में फ़ोटो जो है सेट कर सकते हैं। जैसा फ़ोटो लगाना चाहते हैं वैसा फ़ोटो जो है फ़ोन के डायलर बटन में लगा सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपका लाइक करना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को फुल सपोर्ट करें। तो प्लीज़ यार आप लोग वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल में कमेंट बॉक्स में आके आप लोग अपने अपने शहर का नाम ज़रूर लिख के भेजिएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कि डायलर में फ़ोटो आप कैसे लगाइएगा। तो दोस्तों फ़ोन के साथ जो भी डायलर आता है ना, वो सब बकवास डायलर होता है। सिंपल डायलर कहने का मतलब है उस डायलर में आप कोई भी कस्टमाइज नहीं कर सकते हैं। कंपनी लेता है और चिपका देता है आपके फ़ोन में, बस आप उसको ढोते रहो, जब तक फ़ोन चल रहा है तब तक उसको ढोते रहो। लेकिन दोस्तों आज मैं ट्रिक बताऊंगा ना, वो ट्रिक से आप अपने फ़ोन के डायलर में बिल्कुल जो है बैकग्राउंड में लड़की का फ़ोटो, हीरोइन का फ़ोटो, वाइफ का फ़ोटो, गर्लफ्रेंड का फ़ोटो, जिसका फ़ोटो लगाना चाहते हैं आप सेट कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना है, आपको प्ले स्टोर से एक छोटी सी एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है my photo phone dialer and call. कमाल का एप्लीकेशन है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे रखा हूँ, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो ऊपर की तरफ लिंक मिलेगा और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो नीचे की तरफ आपको लिंक मिलेगा, ठीक है। सेट पे टच कीजिएगा और यहाँ पे सेट कर दीजिएगा। फिर अगला वाला ऑप्शन में अलाउ परमिशन देके कंटिन्यू पे टच कर दीजिएगा। अब आपके सामने डायलर दोस्तों आ गया, ठीक है। ये रहा हमारा डायलर जिसके अंदर देख सकते हैं फोटो जो है ऑलरेडी बैकग्राउंड में लगा हुआ है। मैं सेटिंग पे टच करता हूँ और इसके सेटिंग में चलते हैं। देखिए change dialer theme, change call wallpaper, देख सकते हैं कॉल आएगा उस पर भी फोटो जो है दिखेगा। और दोस्तों बैकग्राउंड में फ़ोटो लगाना चाहते हैं वो भी जो है आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे चेंज डायलर थीम पे हम टच करेंगे। अब डायलर थीम जो है दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं ये अपना खुद का फोटो जो है बहुत सारा दिया हुआ है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि गैलरी से लगे तो गैलरी वाला ऑप्शन पे टच करूँगा और गैलरी में बहुत सारा फोटो तो मैं एक फ़ोटो जो है ले लूँगा। ये देखिए ये साउथ की एक्ट्रेस है, मैं इसी का फुल फोटो जो है ले लिया हूँ, क्रॉप कर देता हूँ। और ये देखिए दोस्तों डायलर कितना कलरफुल जो है दिख रहा है, देख सकते हैं गजब का दिख रहा है।
और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको अप्लाई कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे फिर से मैं चेंज थीम पे टच करता हूँ, बटन बदलता हूँ। ये बटन वाला ऑप्शन पे टच करके अब हम बटन जो है वाटर ड्रॉप वाला लगाते हैं। ये देखिए क्या खूबसूरत डायलर दिख रहा है, देख सकते हो दोस्तों। मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ और बैक आ जाता हूँ। अब देखिए मैं अपने डायलर में चलता हूँ, देख सकते हैं गजब का डायलर दिख रहा है। और मैं यहाँ पे जिसको कॉल करना चाहूँ कॉल भी कर सकता हूँ। ये देखिए कॉल भी जा रहा है और इसके अंदर एक जो है दोस्तों बैकग्राउंड भी गजब का मिल जाता है, जो कि काफ़ी खूबसूरत दोस्तों यहाँ पे दिखता है, जो कि काफ़ी लाजवाब जो है दिखता है। ये देखिए तो इस तरह से डायलर और कॉल स्क्रीन में भी जो है फ़ोटो आप लगा सकते हैं। कॉल स्क्रीन में भी जो है फ़ोटो लगेगा, जब भी कोई आपके फ़ोन पे कॉल करेगा ना तो कॉल स्क्रीन में भी जो है फ़ोटो आपको दिखेगा। चेंज कॉल वॉलपेपर है, यहाँ पे टच कीजिए, बहुत सारा वॉलपेपर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे फ़ोटो वाला ऑप्शन पे टच करना है, चूज फ्रॉम गैलरी पे टच कीजिए और ले लीजिए कोई भी एक फ़ोटो और उसको चिपका दीजिए। जैसे कि मैं यही फ़ोटो ले लेता हूँ और इसको भी कॉल स्क्रीन पे लगाता हूँ। अब मैं कॉल करूँगा ना तो देखिए ये इस तरह से जो है यहाँ पे बता रहा है कि ये इस थीम सेट करना चाहते हैं तो कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ऑल कॉन्टैक्ट पे सेट कर देता हूँ। अब थीम वाला ऑप्शन पे टच करेंगे तो ये सब जो है अलग अलग थीम है, तो यहाँ पे हम ये वाला थीम जो है लगा लेते हैं गाइज। अब देखिए ये डायलर हो गया और मैं कॉल करता हूँ, देखिए कैसा जो है कॉल स्क्रीन दिखेगा। कॉल स्क्रीन के अंदर भी जो है दोस्तों बैकग्राउंड में देख सकते हैं फोटो जो है दिख रहा है, जो कि काफ़ी गजब का लग रहा है। और कोई कॉल करेगा ना तो वो भी जो है कॉल स्क्रीन जो है काफ़ी गजब का दिखेगा। तो इस तरह से डायलर, कॉल स्क्रीन और कॉल थीम तीनों में फ़ोटो आप लगा सकते हैं और अपने phone dialer को और भी ज़्यादा खूबसूरत जो है बना सकते हैं। गाइज वीडियो कैसा लगा, वीडियो से ज़रा कोई सवाल है तो नीचे आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी बढ़िया लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके फुल सपोर्ट जरूर कीजिएगा। गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।